कि ऐसे हैं खेच के लेकर जा रही है वाई इस्तिक लेंग के लिए टियारी बार ट॥ '' भाइख चेक लिए थी और धमागे दर क्रेश हो गया वाई ट्रक इसको आगे ले गया वाई इसकी हैंडल ग्रिप गई है इसको कल ठीक करा लेगे फुल पावर कॉन वह है होली स्पेशल और जड़ा यहां चेक करो बाई साब यहां से लेके लास्ट तक कम से कम भी जादा नहीं तो भाई आठ न यह पुल है ना भाई फिलाल कंस्ट्रक्शन पे है बाईपस बन रहा है डिरेक्टली हरी दुवार का मजा जाने वाला है ना कोई बैरी गेट है ना कोई बाउंडरी है थोड़ा सा भी राइड को मुड़ गया ना उसी दा खेतों के अंदर पाएगा भाई सो हे गाईज गुड़ मॉर्निंग वेलकम बैक टू धानी व्लोग गाईज फाइनली आज एक और न्यू फ्रेश्टे के साथ फ्रेश्ट न्यू व्लोग में आप सबी लोगों का दिल से वेलकम है स्वागत है हम लोग मस्त करके नहा दोके फुल पावर एड़ी है आपको हो पता है आज है 23 मार्च होली को आने में स्रफ एक दिन रह गया है कल छोटी हो लिए पर सो बड़ी हो लिए फाक का दिन है तो उसकी त्यारियां करनी है सुबह का टाइम आपको पहले बता रही है ग्यारा बजने वाले है और यहां पर सुबह सुबह पापा जी की मूवी चल रही है भाई अजी बापा जी गुड मॉर्निंग ममा गुड मॉर्निंग फोली की देना भाई इतने धमाके दा रंग बिरंगे बन जाएंगे सतरंगी कलर के कपड़े डालेंगे वह भी पुराने वाले उपर से वह बाल लगा लेंगे मजा आ जाएगा एक मात और कोई लगाए न लगाये खुद अपने आपको रंघ लगा लें न वाई चलो बुरा ना मा दो ओल्ई है और जारा यहां चलो बाई सुबजब् sixt गर्म यहां पर ब्रेकशों सप्सील मखाने हैं यहां पर साथ में चाय शाएं यहां पर जैकि और नब्डू चलो बह रहाए इस प बाइक को दिखा दो आगे वाली आखे चेक करो बाई साव यही तो मेन ब्यूटी है ना अपनी निंजा 300 की बागे गाइस आपको बता दू फिलाल हम लोगो ने यार अकेली घर में ना बाइक को मोड लिया पार्किंग में वस अभी फिलाल गेटवेट खोल ले हैं घर से बार बाई को निकालना है, cold start भी करना है जो कि अभी तक नहीं किया है सुबे से गेट को खो लेता हूं पहले और गाईज कोई कह सकता है कि इतने छोटे से कंपार्टमेंट में छोटी सी जगा से नेंजा 300 बलकी बाइक निकल सकती है लेकिन हम लोग यहीं से निकालते हैं बाई एकदम डेली निकालते हैं अब तो भाई आदत सी होगी है बागी बाईक बड़ी जादा भारी है और अब घर के अंदर होन कर दूँगा तो भाई मम्मी बहुत गुस्षे में आ जाएंगी बाई काफी लाउड है न और आपको पता है बंद घर में और भी कान को चुबने वाली आवाज इसकी हो जाती है बाई काफी भयंकर लाउड है बाहर निकालता हूं करता हूं कोल स्टार्ट गैस अपनी न बाईक में पेट्रोल भी बड़ा जादा कम है यह देखो इपे डंडा आ रख है टाइम और अभी का दो बज़ के 42 मिनट सो बहुत सारी चीज़े करनी है बहुत सारी बाईक और भी आएंगी आज की राइड के लिए ये चेक करो न भाई घर से कितनी आराम से निकालनी पड़ती है बाई कभी गेट को पीछे धकेल रहा हों कभी किस चीज़को लेकिन अराम से निकाल डालेंगे बाई चलो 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 उतर गी बाई रेलिंग से ना, मस्त let's go let's go let's go let's go bike successful भाई अपनी पार्किंग से बाहर आ चुकी है ये चेक करो bike आपके सामने है और क्या सुन्दर लग रही है भाई चारो साइट से ना नजर ना लगे बस किसी की happy holy happy holy holy खेले ये दिख लो भाई बच्चों का छोटे छोटे बच्चों का अटेच्मेंट भाई निंजा से न ये पावर है भाई निंजा की यही पावर है भाई साब इसे तो कहते है धमाका पटाका इससे ज़्यादा हाई-end आवाज हो इनी सकती भाई मेरर खोलता हूं और भाई को बड़ी भूक लगी है प्यास लगी है तेल भराते हैं फिर हागे क और भाई सहाब और जो इस धूप ने बैंड बजाके रखी हुई है ना बाई कसम से इतनी तगडी वाली धूप है ना तबी तो होली खेलने का मजा आएगा भाई ठंडे ठंडे चिल्ड चिल्ड पानी से भाई मन ऐसा करता है जैकेट को उसी टाइम ओन्दा स्पोर्ट उत दीक आ रही है आगल बगल में आजू-बाजू में बाई साब टगडा क्राउड है भाई फोर वीलर का टू वीलर क्या बसेश क्या और पैदल चलने वाले लोग क्या बाई कमाल की भीड है अंकल छी खड़े है भाई भीड को निकालने के लिए पुट ओफ करने के लिए कमा कमाल की भीड है आज कमाल का रश्च है भाई आगे ओटो में देखो भाई क्या सुन्दर रियक्शन आ रहे है ना बच्चोंगे एक नमबर है एक नमबर चलो निकलते हैं अभी आगे ना लेगें राइट को देखो भाई साब अपना इंडियन ओईल यानी भारत पेट्रोलियम यहां सर्फ अटाक से पेट्रोल भरवाता हूं और फिर अपनी राइड को मस्त कौंटीनीव करता हूं बाई और वहार क्या हल चाल है हैपी होली हैपी होली हैपी होली 550 लोग आज पे सबी से अच्छे से बोलते हैं तो सामने से अच्छा treatment मिलता है भाई जैसी करनी वैसी भरनी मज़ा आ जाता है न फिर और भाईया जी देखो भाई wrong side गाड़ी को लेके आ रहे हैं भाई सीधी side से तो गाड़ीया निकलनी पा रही है wrong side से कैसे निकल पाएंगी न तो finally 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 guys after so long आपको बता रहा था आज अपनाएगा full power को नवो है holy special और ज़रा यहाँ चेक करो बाई साब मैं देखे न है रान हूँ और पसीने एकदम से छूट जा रहे हैं भाई यहाँ से लेके last तक कम से कम भी जादा नहीं तो बाई 8-9 bikes खड़ी है सारी super bike वाली range वाली न पहली नमबर पर चेक करो बाई Duke 250 KTM खड़ी है बड़ी मस्त है फुल सिस्टम एकरापोविक के साथ दूसरी खड़ी है भाई after so long बाई silver beauty अपने व्लोग में पहली बार आ रही है आज continental GT 650 silver कलर में chrome कलर में एकदम मस्त है भाई क्या लग रही है ना भाई सामने का view देखो पूरी ग्रीन भी फैल रखी है और मज़ा आ गया वाई इधर चेक करो भाई फिर दुवारा से यहां पर KTM 250 आ रखी है पहली और ब्लैक है और यह भी और ब्लैक है बस कलर का हलका सा थोड़ा सा डिफ्रेंस है यह सिलवर भी है बीच में काफी सही लग रही है टायर देख तो भाई साब 190 का डाल रहा है बाई क्या मस्त लग रहा है ना कितोना प्रोड है और उसके बाद देखो पल्सर एनस दोसों खड़ी है यहां पर यह भी ग्रे कलर में बड़ी सही लग रही है उसके बाद आरवन फाई वी थ्री मोडल खड़ा है सही लग रहा है एकदम ऑद यह जांट आपके सारे मिर्फ राइडर्ट स्वई हमे रडियो राइड के लिए चले चल्वडों कर दोम लैत्सको लेट्सको चलो भाई भागी राइड को स्टार्ट करने के लिए ना राइट की शुरुबात करने के लिए सारे excited है निकलते हैं याँ से लेट्स गो hope for the best भाई ये चेक करो भाई सबसे पहले नमबर पर निकली है Duke 250 फिर RC है एक ओर Duke 250 है R15M है और ये चेक करो यार Dual exhaust वाली Chrome Edition GT 650 भाई इस पर तो ऐसे लगता है जितनी बार भी इसको देखूँ ब requesting काफी सुन्दर बीस्ट है भाई काफी सुन्दर व्यूट्य है भाई और ये चेक करेब वाई ओ बैस साब बाइक्स का कौन वह चेक करो भाई रोड पे आते धमाल मचाना शुरू कर दिया ना लोगोंने आज यार सारे कशार रोग सारे राइडर्स क्रेजी हो रहे हैं बाई दिल से बता रहा हूं जैनुवली और आपको ये भी बता दू ये जो पुल है ना भाई फिलाल कंस्ट्रक्शन पे है बाइपस बन रहा है डिरेक्ली हरी दुवार का मजा जाने वाला है और ये भी आपको बता दू गाईज तब इस करके ना यहां प बगाने का और भाई हम लोगों ने ना भाई इस वाले पुल से नीचे उतरना है में बाइपस की और रोड की और यहां से लेफ्ट गूंगना है इसलिए थोड़ा सा आराम से कर रहे है वरन आपको पता है निंजाना रोड को खाने के लिए एकदम चीर फाड के बिलकुल त उतारते हैं में रोड की तरफ हाइवे की तरफ तब दिखाते हैं आपको जीटी सिक्स फिफ्टी और निंजा की एक्चुल पावर भाई लेट्स गो फॉर इट काफी जादा ना यहाँ पे ओफ रोड हो रख है और अपनी बाइक यहने निंजा 300 काफी जादा नीची है लगती लगती है बाई उतरते हुए ना चलो एनस उतर गी है निगलते हैं आगे की साइड बाई ओ बाई साब हलका फूल कर लाँ टायर भी फिसलता है बाई यहाँ जेसी भी रोड तो बना रही है मुझे लग नहीं रहा बाई बना रही है कि नहीं बना रही यहाँ चेक करें हो ना गिली मिटी है उपर से टायर धमाकेदार फिसल रहे हैं बाई कब बाइक्स गिर जाएं कुछ पता ही नहीं है इतने भयंकर फिसल रहे हैं और मिट्टी रेखो कैसे उड़ रही है बाई साब शैतानी मिट्टी वाला काम हो रहा है यहां तो बाई और कि इतनी व्लोग में एंदिखा पाँ है और किसम से बाई सारी साफ थी ना सारी मिट्टी होगी आगे वाले बाई का टायर ऑपनी निन्जा का आपनी निजा का भी यही हाल ओ रहा होगा वाई जो बड़ी नीची बाई के लिए tr future 25 है फिर अपनी आरवें फाइफ है फिर अपनी निंजा है काफि आराम-अराम से चल रही हैगी क्योंकि ओफ्रोड के लिए बाइक maintenant ने नहीं मैं सिर्फ ट्राक वाइक एंबेडिृ वाइक सिर clown इस गेरे लिए ना चलो-थरो चलो-चलो-लो चलो-चलो-चलो ने खतम हूं दुरुस्त खतम हुं किन ऑफ-्रोड का पैच खतम हूग हुए सबसे जो मेन बात है एहम बात है सारे बाइकर एक लाइन में चल रहे हैं एक वन लाइनर में अच्छा लग रहा है देखेंगे ना काफी अच्छा लग रहा है है यहारीज। quoting क्लिएं को इस एफ यह जुनला फूनान में लग है मेरे licensedिक भाइं को यह लाइन काम था साथ लोग इनी हो आपको पता है बड़ा सारा ग्रूप होता है ना तो लाइन अप करके आराम-ाराम से निकलना पड़ता है लेकिन ठीक है बाई अगर दो तीर बंदे साथ में तो कैसे भी हाई पर चला सकते हो बाई लेट्स गो फॉर इट भाई चलो और भाई सार जो गोली की स्पीड में भागती है ना भाई निंजा सो कब मारतिया पता ही नहीं लगता भाई मैं चला रहा मुझे ही नहीं पता रखता भाई चलो नहीं कलते हैं अभी आगए लोग आइस फाइनली जरह यहां चक करो भाई ड्यूक और रावन फाई वाइट कलर की वहां चल दी है तुम्हारे भाई की निंजा पीछे चल दी है और अपने को तो भाई एक्चुल में स्पीड में मज़ाता है भाई जब आगे पीछे जा रही हो एक से तब भी मज़ात भाई एक्चुल राइड का ना निकलते हैं आगे यह चेक करो भाई कटिंग वटिंग कैसे चलती है आज सिटी में ना ओ भाई साब यह लोग तो क्रेजी चला रहे हैं भाई अभी चेक करो भाई तीनों बाइक एक फ्रेम में क्या मस्त लग रही है भाई ऐसा लग रहा है तीन भाई भाई इकठे चल रहे हैं और भाई पूरी सिटी को हैक करते हैं भाई आगे चेक करो गाई जिपसी है उसको मुंडे देते हैं फिर आगे निकलता हूँ भाई गाई अंदर ना भाई लेडिस को नस्टेबल बैठी है और वो भी स्माइल पास कर रही थी भाई दि एक तो बाईक को निकलने का रास्ता ही नहीं मिला वाई एक तो बाईक ओवर्वेट हो चुकी है आपको पता है ब्रेक लगती है बार-बार बाईक बंद होती है तेजच चलती है तो ओवर्वेट हो जाती है और बीच में ऐसे बंदे अधर जाना भाई फिर बड़ा सब्सक्राइब कर देखो कैसे आ रही है ना मुझे लग रहा है बाइक दिखी नहीं थी बाइक इन्वीजिब होगी ना ज्यादा स्पीड में उनको दिखी नहीं कुछ पीछे से आ रहे है ना वागी रेस थी एक नंबर निंजा ने सभी को बीट कर दी है ड्यूक विल्कुल में चल रही थी लेगन ठीक है यार निंजा की पावर को कोई बीटी नहीं कर सकता वाई जरा चेक कर रहे थे छोटे से रोड पे किसो पंदरा भाग रही थी भाई यह जैनुवनली मारती है बाई एक तो घर्मी में मारती है और एक स्पीड में मारती है बाई सभी को ना आपको पता बाई निंजा के बाद अपने को फिर ना सेकेंड प्रायोरिटी अपनी रहती है ड्यूक चलाने की हम लोग अभी फिलाल के टीम चलाएंगे बाई एक बार आवाज चेक कर लो फुल सिस्टम एक रापोविक की अलगी है बाई बाई सहाब जनाब कान के ना बाई पर्दे फाड दिया इसने इधर से चलते हैं इधर से चलो बाई लेकिन डूक बाई एल्टीमेट मशीन है बाई हाथ छोड़के कैसे ही एकदम बैलेंस में चलाओ मस्त करके और बाई इसकी ना ग्राउंड क्लिरेंस काफी उची है काफी अच्छी चलती है बाई सारी प्यारी है लेकिन आपको पता है बाई कुछ बाई ऐसी होती है जिनसे अलगी प्यार हो जाता है बाई बाई अपनी निंजा चला रहा है मैं उसकी ड्यूक चला रहा हूँ और बाई सही बता रहा हूँ दोनों बाइक में ऐसा फील है ना बाई मुझे नहीं लगता दुनिया की कोई और सूपर बाइक ले लो हाँ फील होगा लेगिन मेरे लिए भाई दोनों excellent है भाई एक नमबर चलती है ना पावर एक ही नमबर है भाई अलगी can है भाई पावर के इसके कुछ can ही नहीं है भाई चलो भाई निकलते आगे सभी से आगे निंजा को गुड़बाई है भाई गुडबाई है बाई बाई निंजा चलो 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 एश करो पीछे की तरफ हम लोग निकलते हैं आगे की तरफ भाई चलो ये चक करे हो भाई, क्या मस्त कटिंग चल रही है न, आहाहा, मज़ा आ गया भाई, आज के दिन में, एक तो होली पीक मुवमेंट पर है, उपर से दोडाने का ड्यूक को, अलगी मज़ा है भाई, भीट से निकालने का न, कभी कबार अपना गाईस, ब्रेक मारनी पड़ जाती है, लेकिन, मिनिमम मुवमेंट में भाई, कभी कबार, वरना ड्यूक की ब्रेक लगती ही न, वाई, सीटी में न, क्योंकि गाईस, ड्यूक की न, कटिंग काफी अच्छी है भाई, छोटी सी बाईक है, कहीं से निकल जात आप लोग सारी चीज़ों को रोख सकते हो, लेकिन, ड्यूक को न, भाई, आगे चेक करो, भाई, साब, होली के कारण, इतना तगड़ा ट्राफिक है न, भाई, एक तो तगड़ी मातरा में धूप है, उपर से गड़ियां कहीं कहीं मुर जाती है, भाई, और गाईस, आपक आपके की स्पीड में आगे आप ईसलो, अ आसे चला रहा हूं कैसे चला, रहो वु empathic, या रहा है, आपक करूछ कि लेकि जा रहा हूं, इफ है, प्रिछा ड़ लनेगे जारग जै जै रहा हूं, तो चला गा गज लगा है और सहीन उर्डवायोे वाई सब पतले हुझी ट्रक वाला कैसे खीच की लेखे गाय और रहे हाथ को मेरए चला गया सब करने यह घूला है और हमालmor फुरवाल गिलिग वाकिन एंगी तस दो तो है नीचे की मे है आगा इस अब पतरी ट्रक वाला कैसे चला था वॉईर को साथ ले अपने ना मैं तो नहीं रहा गया खड़ा और नके टॉप तेंब बाला क्रेश हो गया था बाईिट अपने साथ खीच गे लेगे जा रहा था यह वला ट्रक था गाईज मैं जस्ट पीछे रुका और साथ मिले गया भाई बाई को ना बता नहीं क्या चक्कर है यार इसका एक बड़ ज़रा चेक करते हैं भाई ड्यूक में कुछ हुआ तो नहीं रोड के बीच ओ बीच गिर गी भाई ये चेक करो भाई हैंड ग्रिप चल चलो बाई आज का सीन कुछ ऐसा था चलो बाई बाई चलो बाई निंजा अपने सामने खड़ी है ओन कर दिये वाई इसको लेके सीधा घर निकलता हूं बाई एक तो मूड का सत्ता नास हो गया वाई जैसे क्रैश हुआ ना हलका सा बाई सीधा नीचे गई मैं भी नीचे थ बाई चलो निकलते हैं घर की साइड बी सेफ राइड सेफ राइड में मसदा आ गया वाई चलो लेट्स गो हूम निकलते हैं घर की साइड भाई अगर अगर